हेलो दोस्तों, Steno Help PP में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एसएससी ने आप सभी जानते हैं कि कल जो POST PREFERENCE का जो फॉर्म है उसके रिगार्डिंग नोटिस एसएससी ने कल रिलीज़ किया था। उस नोटिस में इंपॉर्टेंट बातें क्या हैं और कैसे उस नोटिस को हमें सीरियसली लेना है और किन किन पॉइंट पे सीरियसली लेना है, क्योंकि ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। जो हमारी लाइव डिस्कशन चलता है उसमें मैंने जो लास्ट चला था उसमें बताया था कि मिड ऑफ जो जून है वहाँ पर हमें POST PREFERENCE FORM देखने को मिलेगा और कल हमारे पास था POST PREFERENCE FORM। तो फर्दर भी हम बातें करेंगे। उससे पहले देखिए, अब नोटिफिकेशन में एसएससी ने क्लियरली मेंशन है कि जो नोटिस 27 और 16 तारीख को एसएससी ने रिलीज़ करा था regarding SSC stenographer grade C and examination 2022 uploaded by the commission intimating that the commission would obtain option cum preference form before the clearance of final result of process exam. The candidate were also advised to visit regional and commission website. तो ये आपकी वेबसाइट पे आपको लॉगिन करना है। कैसे करना है लॉगिन? जो आप प्रॉपर लॉगिन करते हैं एसएससी की वेबसाइट में जाके किनारे पे आपको लॉगिन यूज़र नेम और लॉगिन होता है, वहाँ आप लॉगिन करेंगे। वहाँ से जो प्रोफाइल खुलती है वहाँ पर एक नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा। जब ये ओपन हो जाएगा आपके लिए डेमो भी हम प्रोवाइड करा देंगे। वहाँ पर आपको नीचे रहता है ऑप्शन कम प्रेफरेंस, उसको सेलेक्ट करते हैं, then examination select करते हैं। उसके बाद आपके पास एक ऑप्शन प्रेफरेंस फॉर्म आपके साथ आ जाएगा। सारे पोस्ट कोड उसमें लिखे होंगे जो जो आपको वैकेंसीज में एसएससी ने प्रोवाइड करा रखे हैं वो सब, और उसको वहाँ पर फिलअप करना पड़ेगा। D one, D two, D five, D eight, D nine, इस तरीके से आपको POST PREFERENCE को फिलअप करना पड़ेगा। जो हमारे पास इंपॉर्टेंट डेट है वो 19 तारीख से लेके 25 तारीख तक ये विंडो खुली है। थर्ड पॉइंट में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप एक बार फिल कर देते हैं, बहुत से बच्चों ने मेरे से डाउट पूछा, तो अगर एक बार आप फिल कर देते हैं ऑप्शन फॉर्म को, क्या दोबारा भर सकते हैं? तो बिल्कुल आप भर सकते हैं, पर उस टाइम पीरियड के, यानी कि 19 से 25 के बीच में आप चेंजेस कर सकते हैं, उसके बाद चेंजेस नहीं हो पाएंगे। इस टाइम पीरियड में आप चेंजेस करना चाहें, एक बार आपको लगता नहीं यार मैंने गलत भर दिया, तो आप दोबारा उसको फिलअप कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। Candidate may please note that option cum preference form can be revised, can be revised only during the aforesaid period and the option cum preference last submitted by candidate will be treated as final. तो लास्ट में जो आप सेव करके सबमिटेड करेंगे उसको ही फाइनल एसएससी मानेगी। Candidate who fail to exercise, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, option cum preference form during the aforesaid period shall not be given any further opportunity for submission of their option cum preference form and such candidate will not be considered in inclusion the final merit list and selection. तो कहने का मतलब है अगर आप POST PREFERENCE को नहीं भरते हैं तो आपको आपका कैंडिडेट कैंसिल माना जाएगा, आपकी विलिंगनेस नहीं मानी जाएगी, आप नौकरी नहीं करना चाहते हैं ऐसा माना जाएगा और बाद में कोई चांसेस आपको नहीं मिलेगा। Therefore the candidate who appear in the skill, जो भी स्किल में अपेयर हुए हैं वो मैंडेटरी इस एक्सरसाइज को करेगा, मैंडेटरी इस प्रेफरेंस फॉर्म को अच्छे से भरिएगा। अच्छे से कैसे भरना है मैं आपके साथ लगातार दिनों में